साल 2019 कोरोना ने दस्तक दी और धीरे धीरे कोरोना महामारी पूरे देश में फैल गई। भारत में भी कोरोना की लहर ने खूब तांडव मचाया। हर शहर, हर घर में कोरोना का कहर देखने को मिला। दिन बढ़ते गए, लेकिन कोरोना वायरस का कहर अब भी थमने का नाम नहीं ले रहा है। देश भर में एक बार फिर कोरोना संक्रमितों की संख्या में उछाल देखने को मिला है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के 14,506 नए मामले सामने आए हैं और 30 लोगों की कोरोना से मौत हो गई है। एक दिन पहले सामने आए कोविड के मामलों से तुलना करें तो कोरोना के मामलों में 23% का उछाल आया है। बता दें कि इससे पहले मंगलवार को देश में 11,793 केस दर्ज किए गए थे। इसी के साथ एक्टिव केसों की संख्या 1 लाख के करीब पहुंच गई है। देश में फिलहाल कोरोना सक्रिय मरीजों की संख्या 99,602 हो गई है। देश में पिछले 24 घंटे में 2,902 एक्टिव केस बढ़े हैं। इसके साथ ही डेली पॉजिटिविटी रेट 3.35% है। अब देश में कोरोना के कुल 4,34,33,345 मामले दर्ज किए जा चुके हैं। वहीं कोरोना से हुई मौतों का कुल आंकड़ा 5,25,077 हो गया है। सरकार की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में 13,44,778 लोगों को वैक्सीन लगाई गई है, जिसके बाद देश में अब तक कुल 197,46,57,138 लोगों को वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है। पिछले कुछ दिनों से कोरोना के सबसे ज्यादा मामले जिन राज्यों से सामने आ रहे हैं उनमें महाराष्ट्र, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक और बंगाल हैं। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में पिछले 24 घंटे में 3,482 नए कोविड मरीज सामने आए, तो वहीं कोरोना से 5 मरीजों की मौत हो गई। वहीं एक्टिव केस 25,000 से ज्यादा दर्ज किए गए हैं। वहीं केरल में 2,993 नए कोविड मरीजों के साथ केरल दूसरे पायदान पर है। इसके साथ ही तमिलनाडु में 1,484, कर्नाटक में 968 और बंगाल में 954 केस मिले हैं। यानी देश में कुल मिले केसों में 68.11% इन्हीं 5 राज्यों में मिले हैं। महाराष्ट्र में अकेले 24.0% केस मिले हैं। वहीं राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में कोरोना से थोड़ी राहत मिली है। पिछले 24 घंटे में दिल्ली में 874 नए कोविड मरीज दर्ज किए गए हैं, जबकि संक्रमण से 4 लोगों की मौत हो गई है। राजधानी में संक्रमण दर 5.18% से नीचे है।
जिस तरह से देश में कोरोना के मामले एक बार फिर से बढ़ रहे हैं, उससे सरकार की चिंता बढ़ गई है। हालांकि पिछली लहर के मुकाबले इस साल कोरोना का प्रभाव कम है। अच्छी बात यह है कि कोरोना के सक्रिय मरीजों में ज्यादा गंभीर लक्षण नहीं हैं और वो आसानी से घर में भी ठीक हो रहे हैं। फिर भी लोगों को अभी एहतियात बरतने की जरूरत है। कोरोना के नियमों का सख्ती से पालन कर कोरोना से जंग जीतने में सरकार का साथ देना है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।